तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूँ google chrome के नए फीचर के बारे में, या भी बोल सकते हैं google chrome के नए अपडेट के बारे में, जिसमें एक कमाल का नया फीचर रोल आउट किया गया है जिसका नाम है पासवर्ड मैनेजर, जो कि बहुत ही कमाल का फीचर है। ये कहाँ मिलेगा, कैसे यूज करेगा, आगे आपको बताने वाला हूँ। आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा देना ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम सनी और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ google chrome के नए अपडेट या नए फीचर के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या है, आपके अपने मोबाइल में जाना है google chrome पे। google chrome में जाने के बाद मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि कौन सा वर्जन मैं यहाँ पर चला रहा हूँ। तो आप देखेंगे आपको लेटेस्ट 108 वाले वर्जन पे जाना है। यहाँ पर आपको उसको अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद आपको यहाँ जाना है पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन पे जाएंगे तो आप देखेंगे आपको एक नया पासवर्ड मैनेजर मिल रहा है, जो कि पहले भी था बट पहले से अभी आपको डिफरेंट मिल रहा है। यहाँ पर ऊपर देखेंगे पासवर्ड मैनेजर के लिए आपको दिखा हुआ है create save manage your password so that can easily sign in with the sites and apps. ठीक है, आप यहाँ पर ऐप्स को लेकर साइट्स के लेकर सबके पासवर्ड यहाँ पर डाल सकते हैं। ऊपर आपको पासवर्ड चेकअप का भी ऑप्शन मिल रहा है और नीचे जितने भी आपने पासवर्ड सेव कर रखे हैं सबका आपको यहाँ पर नीचे मिल रहा है। अब यहाँ पर सबसे बड़ी बात काम करें, पासवर्ड चेकअप क्या काम करेगा। तो यहाँ पर आप जैसे क्लिक करेंगे चेक पासवर्ड पे, तो ये यहाँ पर सारे जितने भी पासवर्ड आपके सेव होंगे ये सबको चेक करेगा और उसके बाद आपको नीचे एक रिजल्ट आने वाला है जो कि बहुत ही कमाल का रिजल्ट है, या बोल सकते हैं बहुत ही यूजफुल। आपको तीन तरीके से यहाँ पर रिजल्ट मिलने वाले हैं, नो कॉम्प्रोमाइज पासवर्ड, 32 रीयूज पासवर्ड और 38 वीक पासवर्ड। मतलब कि आपको सब कुछ बता रहा है। सबसे ऊपर नो कॉम्प्रोमाइज पासवर्ड मतलब कि ऐसा कोई पासवर्ड नहीं जो कि मैंने इसको कॉम्प्रोमाइज किया हुआ है। तो पहला मेरा जो पासवर्ड है वो पहला जो स्टेटस है वो क्लियर है। उसके बाद नीचे दिया गया 32 रीयूज पासवर्ड, मतलब कि 32 ऐसे पासवर्ड है जिनको मैंने रीयूज कर रखा है, या फिर बोल सकते हैं अधिकतर ऐप्स में मैंने वो यूज करा हुआ है। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पर ये बता देगा कि कौन कौन सी ऐप में आपने कौन कौन से पासवर्ड यहाँ पर यूज करे हुए हैं। तो आपको यहाँ पर ऐसा दिखाएगा और नीचे बोला जाएगा कि आपको यहाँ पर इसको चेंज कर लेना है। तो यहाँ पर आपको नीचे चेंज पासवर्ड करने का भी ऑप्शन दे देगा। तो सिंपली आपको करना क्या है, जैसे ही आप चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे तो वो आपको चेंज पासवर्ड पे एक अलग से उस पर खुल जाएगा और वहां पर आपको चेंज करने के लिए बोल देगा। तो ये ऐसा ही एक काम करेगा। ऐसे ही आपको तीसरा और मेथड दिया गया है जिसमें लिखा गया है वीक पासवर्ड, जो कि आपके वीक पासवर्ड है, आपको उसको नया क्रिएट करने के लिए आपको बोल रहा है। तो आप यहाँ पर क्रिएट करके नया पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो आपको ये सजेशन देने वाला है पासवर्ड के लिए। ठीक है, ये तो हो गया यहाँ पर। उसके नीचे जितने भी आपके पासवर्ड सेव है सब आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको ऐड करना है तो यहाँ प्लस पे जाओ, अगर आपको किसी का ऐड करना है तो प्लस पे जाओ, किसी ऐप का ऐड करना है तो यहाँ सिलेक्ट ऐप पे करो। सारी ऐप यहाँ पर आपको दिख जाएंगी जितनी भी आपके मोबाइल में है। आपको कोई सी भी ऐप का करना हो तो उस ऐप को सिलेक्ट करो, उसका यूजर नेम डालो और पासवर्ड डालो और वो सेव हो जाएगा। और जब भी आप उस ऐप को खोलने जाएंगे तो ऑटोमेटिक उसका आप यूज कर सकते हैं। अगर किसी वेबसाइट का डालना है तो यहाँ उस वेबसाइट का वो डालो, वेबसाइट का एड्रेस डालो, नीचे आईडी पासवर्ड डालो। जब भी उस वेबसाइट पे जाओगे तो आपको सेव करने के लिए बोल देगा। तो ऐसा आप इसको यूज कर पाएंगे, ठीक है। ये तो हो गया नॉर्मल। अब उसके बाद इसके आपको जाना है पासवर्ड सेटिंग के, जो कि मेन है। यहाँ पर क्या आ रहा है सेटिंग के अंदर ऑफर टू सेव पासवर्ड, कि ये आपको ऑफर करता है कि सेव पासवर्ड के लिए एंड्रॉइड में और google chrome पे अगर आप नहीं चाहते तो आप यहाँ से उसको हटा दो, आपको सेव करने के लिए नहीं बोलेगा। उसके बाद आएगा ऑटो साइन इन का ऑप्शन। ऑटो साइन इन मतलब कि जब भी आप उस वेबसाइट या उस, उस ऐप को खोलो जिसका पासवर्ड आपने सेव कर रखा है तो ऑटोमेटिक वहां साइन इन का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। उसके बाद नीचे दिया गया password alert, Google will notify when your save password are found online. ये जब भी कोई ऐसा आपका पासवर्ड का अलर्ट आएगा कि कहीं ऑनलाइन आपका पासवर्ड एक्सेस हुआ है तो आपको वहां पर अलर्ट दे देगा। उसके बाद कमाल का जो नया चीज़ है यहाँ पर एक्सपोर्ट पासवर्ड में का कॉपी और password to use with another service. आप अपने पासवर्ड जो भी सेव है सबका आप एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं या कॉपी कर सकते हैं। आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे your password will be visible to anyone who can access the file. ये आपके मोबाइल की फाइल में सेव हो जाएगा। बट ये थोड़ा क्रिटिकल है क्योंकि जितनी भी चीज़ें हैं बोलेंगे, जितनी भी ऐप, जितनी भी फाइल, जितनी भी आपने ऐप्स को फाइल्स की एक्सेस दी होगी वो वहाँ पर उसका यूज़ कर सकता है। आपको यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे वो आपको ले जाएगा अपने वहाँ पर, और आप देखेंगे ये किस नाम से सेव हो रहा है, Google password dot C C S B नाम से ये वहाँ पर सेव हो जाएगी, जिसको आप बाद में इजीली एक्सेस भी कर सकते हैं। तो ये भी एक कमाल का चीज़ है। उसके बाद दोस्तों उसी के नीचे आएंगे on device encryption. For added safety encrypt your data device before you save to Google password manager. तो आप यहाँ पर इनक्रिप्ट डाटा भी कर सकते हैं। कैसे? आपको सेटअप पे क्लिक करना है, सेटअप पे क्लिक करना है यहाँ पर। तो यहाँ पर आप जैसे आप सेटअप पे क्लिक करेंगे थोड़ा सा टाइम लेता है वो थोड़ा सा इनक्रिप्ट होने में, क्योंकि वो आपकी स्पीड के, नेट की स्पीड के हिसाब से वो खुलता है। यहाँ पर आपको मिलेगा take control your password for encryption. On this device encryption, turn your device into a key that use a lock your password before they are save to Google Password Manager. This mean they can use every password. It's also mean that you are lose the key, you could not lose your password too. यहाँ पर क्या है, ये आपको एक पासवर्ड बना देगा, जिसके बाद क्या होगा, जब भी आप कोई पासवर्ड मैनेजर में कोई भी आप पासवर्ड डालेंगे तो वो इनक्रिप्ट हो जाएगा। उसको एक्सेस करने के लिए आपको एक पासवर्ड जो आप बनाएंगे वो डालना पड़ेगा। अगर आप वो डालना भूल गए तो आपका पासवर्ड भी वहां पर हट जाएगा। तो ये ऐसे काम करेगा। आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद ये आपसे पूछेगा once on device encryption setup you can not remove it. जब एक बार ये सेटअप हो गया इसको रिमूव नहीं कर सकते हैं। और no, some sites and app will no longer sign will in automatically. इसके बाद कोई ऐप्स और कुछ वेबसाइट ऐसी होंगी जो ऑटोमेटिक साइन नहीं होंगी। Will need to enter your Google password, unlock your password on a new device. तो ये सब चीज़ करने के बाद आपको सेटअप पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेटअप करेंगे अपडेटिंग पासवर्ड इंक्रिप्शन, तो ये इंक्रिप्शन होना चालू हो जाएगा, जिसके बाद आप इजीली उसका एक्सेस कर सकते हैं। तो ये फीचर भी यहाँ पर कमाल का दिया हुआ है। तो आपको यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा, तब आप इसका यूज कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिया गया add set shortcut to your home screen. जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो एक पासवर्ड मैनेजर का शॉर्टकट आपके होम स्क्रीन पे आ जाएगा, जिसको आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं। जैसे उस पर क्लिक करेंगे, आपको अपनी आईडी चूज करना है, जिस आईडी से आपको लॉगिन करना है। उसके बाद आप यहाँ पर चेकआउट कर पाएंगे। उसके बाद नीचे आपको वही सारी वेबसाइट मिल जाएंगी जिसके लिए मैंने डिक्लाइन कर रखा है। आप चाहें तो उसका यहाँ से मॉडिफिकेशन कर सकते हैं, ऐड करना हो तो और ऐड ऑन कर सकते हैं। तो यही नया अपडेट था, यही नए फीचर ऐड ऑन किए गए थे गूगल पासवर्ड मैनेजर में, जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you. मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है उसमें वीडियो कुछ कमी है तो डिसलाइक कर सकते हैं, या फिर अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इंस्टाग्राम या फेसबुक पे डीएम करके भी पूछ सकते हैं। और सबसे ज़रूरी चीज़, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ यार चैनल को Subscribe कर लो, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दो, ताकि ऐसी नई अपडेट आपको सबसे पहले मिले। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।